मस्ते प्यारे बच्चों फिर स्वागत है आपको राम रूप सर्मा चैनल पर आपको पताइए खूब तयारी सुरू कर दी होगी 7th March Mathematics 041 क्लास 10th का को पेपर है और उसकी तयारी अब आपनी सुरू कर दे होगी कल का पेपर कुछ बच्चों का बहुत अच्छा रेस्पॉंस आया है अब आगे की पेपर की तयारी करिए क्योंकि जो कल का पेपर हुआ है इंग्लिस का हुआ है 12th क्लास का और 10th क्लास का हुआ है यह IT का पेपर तो उससे कोई दूसरे पेपर का जो कोड सब्जट के पेपर है उसे आइडिया नहीं लगेगा मैथमेटिक्स की जो मैं वीडियो बनाए जा रहा हूं बहुत सारी वीडियो मैंने डाली हुई है मेरी चैनल पर जाकर आप लगातार देखते रहें यह अच्छे से अच्छे कोउसर जैसा की जैसे को आ सकते हैं उस तरीके के के बिलकुल ये सोच ना ये समझना ये देखना बंद कर दो यी कोशन आएंगे लिडियो कोई भी हो कैसे टाले आप उस तरीके की तेयारी करो यह जो वीडियो मैं डाल ला हूं वो परपर जो है उस चाहर प्रॉで करें ताकि मैं आपको इसी तरीके से help करता रहूं और do to share जरूर करें और share करने से यह फायदा है कि आपको भी फायदा होगा दूसरों को भी फायदा होगा और थोड़ा सा हमें भी फायदा होगा मुझे अच्छा लगेगा अब मैं वेडियो को सुरू कर रहा हूं वेडियो सुरू करने में सेक्षन ए पहले आपको बता रहा हूं आपको पता ही होगा वर्ण मात के six questions होंगे बिरको नहीं मैं फिर दुवारा बता रहा हूं इन questions को देखके आजीव ना सोचे प्रक्टिस करें उस टायट के questions की पहला जो question है व और five raised to the power n की form में फिर इसके साथ-साथ मैंने जोड़ दिया है कि अगर ऐसा है तो इसके number of decimals को बताईए तो number of decimals बताना आपको आता होगा सबसे पहले आप काठिए अगर यह कट जाता है मतलब प्राइम बनाईए इससे तो आप दिख रहे होंगे आपको यह three से ही कट जाएगा तो two से कट जाएगा या five से कट जाएगा यह five से कट जाएगा यह five three जा fifteen और five three जा और five two जा और फिर इसके आप factorize कर लो फिर आप number of decimal निकाल लो तो इस टाइप के questions की तेयारी जरूर करें ignore बिलकुल भी ना करें second जो question है वो है एक quadratic equation मैंने दिया है थोड़ी से tough आपको लग रही होगी बिलकुल भी ना गबराएं आप यह समझे एक्स स्क्वार का coefficient यह है एक्स का coefficient यह है जिसे हम b कहते हैं और constant time यह है जिसे हम c कहते हैं तो हमें बताना है कि यह real और unequal root है मतलब कहने का है कि जब आप a, b और c निकाल ले तो d निकाल लिए अगर d की value 0 जो से बड़ी आजा है तो आप कह दीजिए कि इसके real और unequal root है बहुत आराम से करिए बहुत मजे से करिए starting का ध्यान रखिए इन सब चीजों का ख्याल रखेंगे paper आना बहुत आसान है चलिए मेरे को याद आगया पहले आप screenshot ले सकते हैं वैसे मैंने कोशिस किये काफी सा value निकालनी है राइट आर इन एपी यह consecutive terms है तो आपको पता होगा कि एपी में कोई भी term होती है तो डीवन डीटू के equal होता है डीवन होगा एटू माइनस एवन और डीटू होगा एट्री माइनस एटू जब आप दोनों को equate करेंगे तो x की value आ जाएगी यह question मैंने रखा है आपका bpt से जब आपको पता होगा जब भी line parallel आ जाए bpt आ जाती है थेस थेरों में apply हो जाती है तो वहाँ पर यह एक quadrilator है और यह abdc के parallel है abdc के parallel है यानि कि यह दोनों triangle similar होंगे या आप यह समझ लिए कि जिए कि अगर किसी quadrilator में एक pair opposite side का parallel होता है तो उसके जो diagonals के intercept होते हैं वो proportion होते हैं यानि कि OA upon OC equal to OB upon OD cross multiply करेंगे तो आपका x की value आ जाएगी उसके बाद में है question number 5 यह तीन time है तीन point है इसका नाम मालू P है इसका नाम Q है और इसका नाम R है कुली लिए रहें तो आपको यह प्रूव करना है इन points को देखके बिलकुल ना डरें आप अपने concept के according काम करें आप area of triangle equal to 0 करेंगे आप solve करते रहेंगे करते करते यहां पर आ जाएंगे उसके बाद में जो question number 6 रखा है वो मैंने trigonometry से रखा है कि 10 theta plus 1 upon 10 theta 2 है तो 10 square theta plus 1 upon 10 square theta की value निका लिए आपको question को देखके ही समझा रहा होगा कि दोनों side का whole square करेंगे तो 2a भी जब आएगा तो 10 theta बहुर 1 upon 10 theta कट जाएगा और वो आसानी से solve हो जाएगा तो बिलकुल भी ना डरें और इस तरीके के question की तियारी करें मैं इनका solution अगली वीडियो में आपको completely ल अगर आपको जरूत पड़ेगी PDF में मैं इसकी डालूंगा क्योंकि बहुत सारी बच्चों को यह problem रही है तो मैंने PDF इसको डालनी है तो पहला question देखिए 7 कि अगर 408 और 1032 को express किया जा सकता है इस form में तो आप M की value निका लिए बहुत आसानी से question solve हो सकता है 1.2 का जो एक question है यह आप इन दोनों का HCF निकाल लिया और उच HCF को इस form में आप एक्सप्रेस कर दो M की value आजाएगी अब उसके बाद में question number 8 है बहुत आसान सा question है यह 2 equation आपको दी हुई है लेकिन यहां पर लिखा हुए cross multiplication method से देखें इस वीडियो का purpose आप मेरा समझ गये होंगे कि ज solve करना है अगर cross multiplication से solve करना है तो आपको यह method लगाना होगा question number 9 है question number 9 में 3 AP है उनकी जो पहली time है सभी की 1 1 1 1 है और तीनों का जो common difference है पहली AP का common difference है 1 दूसरी AP का 2 और तीसरी AP का 3 है तो आपको probe करना है S1 plus S3 is equal to 2 S2 तो तीनों के formula लिख दो उनमें value put कर दो और cross multiply कर दो solve कर तो उसके बाद में question number 10 है T11 terms का sub निकालना है एक AP का और direct ने दिया देखे थोड़ा सा twist होता है जो अजीव question होते है जो tough question होते है उन्होंने का है middle term 30 है तो आप confuse मता हुए total term 11 है इसका middle term 6 है मतलब A6 30 दिया हुआ है A6 से value निकाल लिया और S11 आप निकाल दीजिए उसके ब नमबर लिखे हुए है 2 से 101 तक ध्यान रखना card है तो मतलब table यह नहीं होता कि playing card है उन मेंसे एक card हमने निकाला आपको बताना है कि perfect square होगा वो number perfect square आप select छाट लिजे इसमें से और prime number होगा जो 20 से कम होगा तो बहुत आसानी से आप कर सकते है question number 12 मैंने रखा है coordinate geometry से coordinate geometry में है कि एक point है P और उसका x coordinate y coordinate से दुगना है मतलब x coordinate को अगर आप के मानते हैं तो y coordinate हो जाएगा y coordinate को के मानते है सोरी तो x coordinate हो जाएगा 2K और फिर आप इसमें वह concept लगा दो कि अगर यह point P था तो P Q is equal to PR solve करेंगे आपको आसानी से P के coordinate आ जाएगे अब section C पर आते है next part section C म marks का होगा आपको थोड़ा ध्यान रखना है कि मैंने choice नहीं रखी है आपको बोल में choice मिलेगी section C में चार चोईस है तो जो question number 13 में रखा है वो 1.1 से रखा है 1.1 yucle division lemma के base पर ही हो जाती है कि आपको बताना है कि अगर कोई number है और 3 का divisible है तो वो या तो इस form में होगा या equation मैंने दिये है और उनके 2 zeros का product 12 है तो 0 वान लो आप alpha beta gamma 2 0 का product यह है बाकि उसकी तीनों property लगा देना कि sum of three zeros minus B upon A alpha beta beta gamma C upon A इस तरीके से और उससे solve कर लेगे अब मैंने 15 जो question है वो रखा है linear equation से बहुत आसा question दिया है अकसर यह question आ जाता है कि two digit number है two digit number 10x plus y आप माल लेंगे और वहाँ पर इनके दो condition से two equation बना देंगे दोने equation को solve कर देंगे question number 16 मैंने रखा है 8.2 और 8.3 के mixture से अकसर ऐसा ही आता है तो यह question आपको देखने में लग रहा होगा बहुत आसानी से solve हो जाएगा 90 minus theta का concept आप इसमें रखेंगे question number 17 जो है यह प्रूब करना है कि यह मैंने chapter 6 से रखा है कि equilateral triangle जो होता है किसी square की एक side पर बना हुआ equilateral triangle का area half होता है उसके diagonal पर बने हुए equilateral triangle के area के NCRT की book का question है question number 18 मैंने रखा है कि यह EF DEF mid points है किसी triangle के तो आप triangle का area निकालिए तो mid points से पहले आप बड़े triangle के vertex के coordinate निकालिए और फिर उसका area निकालिए area of triangle के formula से question number 19 मैंने यह भी NCRT की book का ही रखा है chapter 10 से है last question है second last question यह आप area of triangle आपको दिया हुआ है और इस triangle इसके तीन पार्ट करके तीनों का area का sum इसके equal कर देंगे आपको यह tangent की value आजाएगी और फिर आप side निकाल सकते है question number 20 रखा है वो मैंने रखा है area of sector से आपको यह figure दिख रही होगी जानी पहचानी से figure है आप sector मेंसे triangle minus करेंगे और यह portion आपको आजाएगा इसे plus कर देंगे question number 20 रखा है वो रखा है मैंने chapter 4 से quadratic equation से आपने question किया हुआ होगा कि एक pipe है उसमें जो है आपका जो पानी का flow है वो 7 meter per second है आपको याद रखना है कि अगर rate दिया हुआ हो तो उसको time से multiply कर देता है तो उसके height बन जाती है तो pi r square h को pi r square h के equal कर देंगे question number 20 रखा है वो बहुत simple रखा है यह एक आपको table दिया हुआ है observation का उसमें x और y की value निकालनी है median दिया हुआ है median दिया हुआ है इसका मंदब median ही आपको निकालना है तो यह है section C इस तरीके के question की try जरूर करें अब हम आते है section D पर screenshot आप पहले अच्छे से ले लीजिए थोड़े से question को मैंने ऊपर रखा है मैं चाहता हूँ आप इस तरीके की level की तयारी करके जाए तो आपके ज्यादा माक्सा है मैं नहीं आपको रोकना चाहता 30 40 परी तो question number 23 जो है मैंने 8.4 से लिया है यहाँ पर 1 plus sin square theta 3 sin theta cos theta के equal है तो आपको प्रूब बताना है कि 10 theta की या तो value 1 है या 1 by 2 है मैं थोड़ा सा हिंट अभी दिये जिता हूँ सबसे पहले से sin theta cos theta से cos theta से divide करते चले जाओ मैं आपको लाना है actually 10 theta लाना है तो 10 theta लाना है तो इसे cos theta से divide कर दो तो 10 theta में आ जाएगा quadratic equation बन जाएगी question number 24 जो है वो मैंने AP से रखा है कि किसी AP की M terms का सम है उस AP की M terms के सम के equal है जब आप इन दनों को equal करेंगे तो आपको एक relation मिल जाएगा तो फिर आप S M plus 1 नेकालेंगे तो उसकी value put करेंगे 0 sum आ जाएगा उसके बाद में जो 25 question है वो मैंने directly वैसी दे दिया है कि या तो आप BPT theorem करिए या तो आप यह theorem करिए मैं तो चाहता हूँ आप 4 theorem त्यार कर लो उसके बाद में 26 जो question है वो simple दिया मैंने OGB बनाने के लिए दोनों टाइप के OGB यह observation दिये हुए है question no.27 में मैंने height and distance मतला application of technometry यानि की chapter 9 से question दिया है कि एक cloud है उस cloud को अगर हम sea level के 60 मीटर उपर से देखें तो उसका जो angle of elevation है वो 30 degree है अगर हम उसके reflection को देखें तो angle of depression 60 degree है तो आपको cloud की height निकाल ली है मेरा ख्याल है आप कर चुके होंगे यह question नहीं तो मैं आपको next video में इसका answer दे दूँगा वैसे इसकी video हां मेरी already पड़ी हुई है आप application of technometry से search करेंगे तो cloud वाली question की video बहुत अच्छे तरीके से मैंने बढ़ाई हुई है उसके बाद में 28 question है जैसे मैं आपको पहले ही बताते चला रहा हूं फ्रस्टम का question आएगा यहां पर मैंने थोड़ा सा उसे बढ़ा दिया है कि ऊपर फ्रस्टम का part दे दिया है औ 14 required भी निकाल लिए है तो volume का formula आप जानते होंगे इसका volume और इसका volume दोनों का अलग अलग निकालेंगे दोनों को plus करेंगे सारी dimensions आपके पास है एल नहीं है तो एल आप निकाल लेंगे उसके बाद में 29 question जो रखा है वो मैंने रखा है पाइथागरस theorem के वेस्ट पर यह आपका optional action यह इसकी जो वीडियो है मैंने अभी 4-5-6 वीडियो पहले ही डाली है ऐसे 5-6 question डाले जो बहुत important है जिनकी trick आपको समझाएजी बहुत असानी से solve कर लेंगे last question है वो रखा है मैंने आपको chapter 3 से के एक boat है आप boat का question करना आता होगा के आप boat की speed x मानलो stream की speed y मानलो down में x plus y हो जाती है आप में x minus y हो जाती है 32 km अप में जाने पर और 36 km डाउन में जाने पर टोटल टाइम लगता है 7 hours तो एक equation बन जाएगी 32 upon x plus y plus 32 upon x minus y plus 36 upon x plus y इस तरीके से दो equation को आज solve कर लेंगे तो यह मैंने section dealer डाला है आप इसे अच्छे से बैठके 3 घंटे में करने की कोशिस करें और जो जो प्रॉलम हो उन्हें आप देखें इस वीडियो से बिल्कुल भी यू ना टरे के यह बहुत difficult है मैंने level थोड़ा बड़ा है क्योंकि मैं चाहता हूं को जब बच्चे इतने तैयार हो गए 40-50 नंबर के लिए तो क्यों ना वो 70 प्लस नंबर के लिए तैयार हो बाकी मैं आपकी और वीडियो अभी डे बे डे चलती रहेंगी दो तीन दो तीन वीडियो जितनी हो सकेगी मैं question paper के करीब जाता चला जाओंगा और अगर आप इतनी महनत करेंगे तो वेरी बेस्ट